नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Himindia education YouTube channel पे। दोस्तों, एक बार फिर से Himindia education आपके लिए बड़ी ही वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन लेके आए हैं। जैसे कि आपने हमारी वीडियोस अगर देखी हो, जिस जो कि हमने जो है IT के ऊपर बनाई थी कि उस पर क्या सैलरी स्ट्रक्चर रहेगा, कैसे प्रमोशन चैनल रहेगा, तो उसमें हमें बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि क्या JOA IT का प्रोबेशन पीरियड कितना रहेगा और कब उनको हायर ग्रेड पे का लाभ मिलेगा, किन कैंडिडेटों को जो है हायर ग्रेड पे का लाभ मिलेगा JOA IT में और किन कैंडिडेटों को JOA IT में हायर ग्रेड पे का लाभ नहीं मिलेगा। उसी पे चर्चा करने के लिए आज हम लोग इस वीडियो को आपके पास लेके आ रहे हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप ज़रूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जितने भी JOA IT के एस्पिरेंट हैं उनके तक ये वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन को ऑन ज़रूर करें अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगे और अगर आपके किसी काम आए। तो स्टार्ट करते हैं अब इस NOTIFICATION के साथ। तो दोस्तों, ये जो NOTIFICATION आज हम लोग आपके सामने लेके आए हैं स्क्रीन पे, ये government of Himachal Pradesh finance department के द्वारा पे रिवीजन के लिए जारी की गई थी। और इस NOTIFICATION को जो दोस्तों 23 जून को 2022 को हिमाचल प्रदेश के जितने भी जो यूनियन के एम्प्लॉयज़ है या फिर जो प्रदेश अध्यक्ष थे इस वक्त यूनियन के अश्विनी ठाकुर जी, उनकी सबके बड़े कड़े प्रयासों के बाद इस NOTIFICATION को जो हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट के फाइनेंस डिपार्टमेंट से जारी करवाया गया था। और इस NOTIFICATION के जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आप उस पर बात हम लोग करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग लाइन इस पर आपके लिए रीड करना चाहते हैं। The governor Himachal Pradesh is pleased to allow placement in higher pay structure on completion of 2 year regular service as was admissible under re-revision rule 2012 to the government employee who were in position। तो इस फर्स्ट पैरा का मीनिंग क्या है दोस्तों, उसको हम लोग चर्चा करने से पहले आपको एक छोटी सी बात बता दें कि यहाँ पे जो 2012 लिखा है और ये जो 2012 लिखा है इसको आप 2012 की जगह 2022 रीड करें, क्योंकि इसके बाद में कोरिएंडम जारी किया गया था फाइनेंस डिपार्टमेंट के द्वारा कि 2012 उनसे क्लरिकल मिस्टेक के कारण टाइप हुआ था इसमें और इसको 2022 जो है वो रीड किया जाए। तो फर्स्ट पैराग्राफ में दोस्तों ये बात बताई गई है कि जो और कि ये जो रेगुलर सर्विस जब 2 इयर्स की कंप्लीट कर लेगा गवर्नमेंट एम्प्लॉय, तब उसको जो है higher pay scale higher grade pay दिया जाएगा। ये जो है फर्स्ट पैराग्राफ में बताया गया है। और सेकंड पैराग्राफ की तरफ चलते हैं तो सेकंड पैराग्राफ में बताया गया है कि the governor Himachal Pradesh is further pleased to order that the benefit of placement in higher pay, pay structure shall also be admissible to the category of JOAIT। इसका मतलब ये हुआ कि जो JOA IT है उनको भी हायर ग्रेड पे का लाभ जो है इस NOTIFICATION के जरिए जो है हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा दे दिया गया है। यानी कि 2 साल का प्रोबेशन जो है वो JOA IT काटेगा, उसके बाद जो है हायर ग्रेड पे उसको दे दिया जाएगा। लेकिन ये किन पर्सन को मिलेगा? तो दोस्तों इसमें बहुत ही सारे डाउट्स जो आजकल हम लोग यूट्यूब पे या फिर फेसबुक के माध्यम से हमें एस जो JOA IT एस्पिरेंट है उनके मिल रहे हैं। तो इसमें जो एक वर्ड पे हम लोग जाना चाहते हैं जहाँ की लिखा हुआ है to the government employees who were position before the notification of HP civil services 2022 3 जनवरी 2022। तो इसमें दोस्तों जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है जिस पे हमने ध्यान देना वो पॉइंट है who were in position. Who were in position, who were in position का मतलब है कि जो 3 जनवरी 2022 को एक NOTIFICATION की गई थी जिसमें कि ये छठा पे कमीशन हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट का लागू किया गया था, उस NOTIFICATION से पहले जितने भी हिमाचल प्रदेश के गवर्नमेंट एम्प्लॉई है, चाहे वो रेगुलर बेसिस पे वर्क कर रहे हैं, चाहे वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वर्क कर रहे हैं, या फिर वो डेली वेज या फिर वो डेली वेजेस पे वर्क कर रहे हैं, उन सभी को जो है ये हायर ग्रेड पे का लाभ जो है दिया जाएगा। लेकिन जो 3 जनवरी के बाद अपॉइंटेड होंगे उसका जिक्र जो है वो कहीं भी नहीं किया गया है कि जो 3 जनवरी के बाद अपॉइंटेड होंगे उनको जो higher pay grade pay structure है वो दिया जाना है या नहीं दिया जाना है। और एक बात हम आपके लिए और क्लियर कर देना चाहते हैं कि ये जो JOA IT की ही बात नहीं है हायर पे स्ट्रक्चर के लिए। जैसे कि हम लोग आपको उदाहरण के लिए जेबीटी की बताएं कि जेबीटी को जो इस वक्त है 5910 और 3000 ग्रेड पे दिया जा रहा है। तो जब इनको भी 2 साल प्रोबेशन क्लियर करने के बाद, आफ्टर 2 ईयर प्रोबेशन के बाद ये इनको 3600 ग्रेड पे दिया जाता था। तो ये जो अब न्यू अपॉइंटेड जेबीटी होंगे उनको भी ये जो 3600 वाला ग्रेड पे है नहीं दिया जाएगा। मतलब कि कैटेगरी कोई भी हो, जो भी 3 जनवरी 2022 के बाद अपॉइंटेड होंगे उनको हायर पे स्केल का जो लाभ है सीधा सीधा गवर्नमेंट की तरफ से बोल दिया गया है कि वो नहीं दिया जाएगा। जो who were in position before this notification, जो इस NOTIFICATION 3 जनवरी 2022 से पहले पहले गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में अपॉइंटेड हो गए हैं, तो उनका मान लीजिए कोई यहाँ दिसंबर 2022 में दिसंबर 2022 में कोई जे हमारा भाई JOA IT लगा है, तो वो 2 साल पहले उसके दिसंबर 2024 तक जो है वो अपना ये कॉन्ट्रैक्ट का पीरियड काटेगा और उसके बाद दिसंबर 2026 तक जो है वो अपना इसमें अपना प्रोबेशन पीरियड काटेगा और दिसंबर 2026 के बाद जो है उसको फिर हायर पे स्केल जो है वो दिया जाएगा, यानी कि after 4 year services, 2 year contracts plus 2 year regular service. तो दोस्तों यही एक मुद्दा है जो हम लोग आपके लिए लेके आ रहे हैं। अब ये जो हायर पे स्केल लिया है JOA IT ने, ये भी बड़ी मुशक्क़त के बाद इनके द्वारा हासिल किया गया है। अब आने वाले जो एम्प्लॉयज़ होंगे उनको हायर पे स्केल तभी मिलेगा अगर वो सारे रीयूनियन का सॉरी अपने यूनियन बनाएंगे, जब उनकी अपॉइंटमेंटें होगी और इकट्ठा होकर जब उनको सरकार के ऊपर प्रेशर बनाना पड़ेगा तभी उनको जाके आने वाले टाइम में फ्यूचर में JOA IT की तरह जैसे इन JOA IT को हायर पे स्केल मिला है तभी मिलेगा, अदरवाइज़ नहीं मिलेगा। और JOA IT की बात की जाए तो इस हायर पे स्केल से JOA IT को जो है कम से कम पंद्रह हज़ार रुपये का लाभ हो रहा है और जो नए JOA IT होंगे फिर उनको ये पंद्रह हज़ार रुपये का हर मंथ लॉस होगा, जबकि क्योंकि उनका जो प्रोबेशन है वो तब तक मतलब चलता रहेगा जब तक कि उनकी अगली JOA IT की प्रमोशन होके वो जूनियर असिस्टेंट नहीं बन जाते, तब तक उनको कोई भी हायर ग्रेड पे नहीं मिलेगा। उनको बस एनुअल इंक्रीमेंट होगी या फिर जो गवर्नमेंट की तरफ से डीए दिया जाता है वो डीए ही उनको दिया जाएगा। तो दोस्तों होप्स आपको इस वीडियो के माध्यम से मतलब हम लोग एक्सप्लेन कर पा रहे हों कि इस NOTIFICATION का जो मीनिंग है वो क्या निकल के आ रहा है, क्योंकि इस NOTIFICATION जो हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट की होती है इसमें एक एक वर्डिंग का जो वो एक डिफरेंट मीनिंग होता है और इसको आप फिर बाद में चैलेंज नहीं कर पाते। तो अगर आपको ये दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने कमेंट जो है हमें कमेंट बॉक्स पे ज़रूर करें और अपने डाउट भी ज़रूर कमेंट करें, ताकि हो सके अगर हमारे आ, हाथ में हो उसको क्लियर कर पाना तो हम लोग आपको उस डाउट से क्लियर ज़रूर करवाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching Himindia education.